इस गड़ा जो बादल साब के जाने से सुन्यता जो पैदा हुई है मैं देख रहा हूँ लंबे अर्से तक इसको भर पाना सब के लिए बड़ी मुश्किल होगी बादल साब के जाने से सीख पंध ने अपना एक सच्चा सिपाही खोया है सतर साल का सारवजनिक जीवन के बाद व्यक्ति चला जाए और पीछे कोई भी दुश्मन नहों ऐसा अजात सत्रु जैसा जीवन बादल साब के बिना कोई नहीं जी सकता ये मेरे मन से मैं मानता हूँ इन्होंने हमेशा सच्चा रास्ता दिखाने का प्रयास किया दल तो हमारे दो अलग थे परन्तु हमेशा उन्होंने वो ही करहा जो मेरे दल के लिए भी सही था पंजाब के लगातार विदान सभा में रहने वाले सदस्य, सबसे ज़्यादा रहने वाले सदस्य बादल साप रहे सबसे ज़्यादा चुनावी रादनिती में भारत में जन पृतिनिती रहने का रेकोर्ड भी बादल साप का है पांच बार पंजाब के मुख्यमंत्री बने और मैं रेकोर्ड के आधार पर कह सकता हूँ नए पंजाब की नीव डालने का काम स्री प्रकाज सिंग बादल नहीं कि वाहे गुरुजी का खालसा, वाहे गुरुजी की फदे आज सन्मानिय बादल साब की अंती मर्दास में मैं संगत के सामने उपस्तित हुआ हूँ तब बादल साब हमारे बीच में न रहने से केवल पंजाब नहीं समगर देश की रादनिती और सामाजिक नित्रुत्व के क्षेत्र को कभी भी जिसकी पूर्ती नहो ऐसी शती हुई यह गड़ा जो बादल साब के जाने से सुन्यता जो पैदा हुई है मैं देख रहा हूँ लंबे अर्से तक इसको भड़ पाना सब के लिए बड़ी मुश्किल हो बादल साब के जाने से सीख पंध ने अपना एक सच्चा सिपाई खोया है देश ने एक देश भक्त खोया है किसानों ने अपना सच्चा हमदर्द खोया है और ढेर सारे राजनितिक जीवन के उच्च मानांकों ने मानांकों को सिद्ध करने वाले महापुरुष को खोया है इतना लंबा सारवजनिक जीवन सत्तर साल का सारवजनिक जीवन के बाद व्यक्ति चला जाए और पीछे कोई भी दुश्मन न हो ऐसा अजात सत्रु जैसा जीवन बादल साब के बिना कोई नहीं जी सकता यह मेरे मन से मैं मानता हूँ मैंने एक बार बादल साब को मिला हूँ जब भी मिला कुछ सीख पाकर गया जब भी मिला चेतना प्राप्ट करकर गया इन्होंने हमेशा सच्चा रास्ता दिखाने का प्रयास किया दल तो हमारे दो अलग थे परन्तु हमेशा उन्होंने वो ही करहा जो मेरे दल के लिए भी सही था इतनी पारदर्सिता के साथ रादनितिक जीवन में सला देना ये महामानव के सिवा कोई नहीं कर सकता पंजाब के लगातार विदान सभा में रहने वाले सदस्य सबसे ज़्यादा रहने वाले सदस्य बादल साब रहें सबसे ज़्यादा चुनावी रादनिति में भारत में जन पृति रहने का रेकोर्ड भी बादल साब का है पांच बार पंजाब के मुख्यमंत्री बने और मैं रेकोर्ड के आधार पर कह सकता हूँ नए पंजाब की नीव डालने का काम स्री प्रकाश सिंग बादल ने किया सरदार प्रकाश सिंग बादल के जाने के साथ ही भाईचारे का सरदार चला गया पूरा जीवन हिंदू सीख एकता के लिए पूरा जीवन उन्होंने समर्पित किया रादनिती में कई विरोध जिलने के बावजूद सबको एक जूट रखने के लिए बादल साब हमेशा प्रयास सिल रहे अभी सरदार सुखबीर जी बता रहे थे बादल गाउ में मंदिर भी बादल साब का बनाया हुआ है मस्धीद भी बादल साब की बनाई हुए है और गुरुद्वारा भी बादल साब का बनाया हुआ है साथ अर्थ में ऐसे व्यक्ति को दिया लेकर भी ढूंडेंगे तो देश के रादितिक जीवन में सामाजिक जीवन में कभी भी नहीं मिल पाएगा 1970 से लेकर आज तक जब भी देश के लिए खड़ा होने का मौका आया बादल साब ने कभी पीट नहीं दिए सारवजनिक जीवन में सबसे लंबा समय जैल के अंदर रहकर सिधान्तों के लिए पंथ के लिए संगर्ष करने वाला कोई व्यक्ति था तो सरदार प्रकाश सिंग बादल थे इमर्जनसी की बात हो मैं तो बहुत छोटा बच्चा था मगर मेरे पार्टी के बड़ों से मैंने सुना था अकाल प्रकाश सिंग बादल अकाली दर में चट्टान की तरह इमर्जन्सी के खिलाब खड़े रहे लोग कंत्र की रक्सा के लिए कारगिल युद हो, कोई भी लडाई हो या अतांकवाद की परचाई हो हर जगे पे बादल साब ने आस्मान जितने उंचे व्यक्तितों को ढाल की तरह देश के हीतों के साथ खड़ा पाया बादल साब का जाना समुचे देश के लिए बहुत बड़ी खशती है सर्दार सुकबीर और विबी हर्व सिम्रत जी के लिए नहीं पूरे देश के लिए खशती है और मेरे जैसे सारवजनिक जीवन के कई कारे करताओं के लिए भी अपोनिय खशती है आज दसम गुरु के चरणों में मैं यही प्राथना करना चाहता हूँ कि बादल साब के जीवन से हम सब प्रेणा ले और उन्होंने जिस रास्ते पे चलने की सीख दिती उस रास्ते पर चलने की वाहे गुरु हम सब को सक्ति दे बादल साब के सारे अनियाईयों के लिए भी मेरे मन में जो भाव है इसको व्यक्त करने के लिए मैं आया हूँ अन्त में बादल साब को मेरी और से मेरी पार्टी की और से और समग्र देश की और से भारत सरकार की और से स्रधान जली देकर मेरी बात को समाप्त करता हूँ वाहे गुरु जी का खाल साब वाहे गुरु जी की फते